Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे ANTIPERSPIRANTS PRODUCTS के बारे में। तो हम जानेंगे उनके बेसिक यूज़ के बारे में कि कौन से अलग-अलग कंडीशंस के अंदर ANTIPERSPIRANTS को यूज़ किया जाता है, उनकी मैकेनिज्म क्या होती है और जानेंगे उनके अलग-अलग ब्रांड्स के बारे में और EXAMPLES के बारे में। तो ANTIPERSPIRANTS मतलब कि ऐसे प्रोडक्ट्स कहे जाते हैं कि जो पसीना जो है वो कम करते हैं। तो हाथ और पैर में पसीना कम करने के लिए ये प्रोडक्ट्स जो है वो काफ़ी उपयोगी रहती है। तो जानते ही डिटेल्स में उनके बारे में और सीखते हैं। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for be in 2 lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series, VIDEO LECTURE PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। आईफोन यूज़र है तो ऐप स्टोर पर से डाउनलोड करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो सबसे पहले जो कॉन्सेप्ट है वो समझिए कि ANTIPERSPIRANTS, तो उसका मतलब ये होता है कि ये ऐसे मेडिसिन है, ऐसे प्रोडक्ट्स भी हम कह सकते हैं कि जो इनहिबिट करते हैं पर्सपायरेशन को। पर्सपायरेशन मतलब कि ऐसी प्रक्रिया कि जो हमारे बॉडी के अंदर जो पसीना होता है वो प्रोड्यूस करवाती है। That means perspiration means sweating from sweat gland, कि जो पसीने के लिए आई हुई जो ग्रंथियाँ होती है हमारी बॉडी के अंदर, कि जिनको हम कहते हैं स्वेट ग्लैंड, तो स्वेट ग्लैंड के थ्रू पसीना जो है वो हमारी बॉडी के अंदर रिलीज करवाते हैं। तो ये प्रोसेस हो गई पर्सपायरेशन। तो पर्सपायरेशन को स्टॉप करने के लिए, इनहिबिट करने के लिए जो प्रोडक्ट्स यूज़ किए जाते हैं उनको कहा जाता है ANTIPERSPIRANTS प्रोडक्ट। कि उसके अंदर कुछ लोशंस वगैरह होते हैं, क्रीम्स के टाइप के प्रोडक्ट भी होते हैं, एरोजोल्स भी होते हैं कि जो आप डिओड्रेंट एंड परफ्यूम वगैरह यूज़ करते हैं। तो इनका मेन एक ही कॉन्सेप्ट होता है कि पसीनों, पसीने को रोकने का ये काम करते हैं। तो पर्सपायरेशन जो है वो एक नेसेसरी प्रोसेस हम कह सकते हैं कि necessary component for the growth of bacteria that cause malodour a very unpleasant smell. तो ये प्रोसेस खास आप समझिए कि पर्सपायरेशन जो है वो एक नेसेसरी कंपोनेंट बनता है किसी भी जो बैक्टीरिया के, हमारी बॉडी के ऊपर, हमारे स्किन ऊपर बहुत सारे अलग-अलग बैक्टीरिया भी ग्रोथ करते हैं अपनी, तो उनकी ग्रोथ के लिए पर्सपायरेशन जो है वो ज़रूरी है कि पर्सपायरेशन से निकलने वाला जो पसीना है वो यूटिलाइज करते हैं वो बैक्टीरिया। तो वो बैक्टीरिया जो पसीना वगैरह यूज़ करते हैं, यूटिलाइज करते हैं, और उनके कारण हमारी बॉडी में से कई बार जो अनप्लीजेंट स्मेल आती है कि जिसको हम कहते हैं हमारा बॉडी ऑर्डर।
तो बॉडी ऑर्डर के लिए भी ये रिस्पॉन्सिबल बनता है perspiration and antiperspirants also act as a deodorant. तो ये जो प्रोडक्ट होते हैं वो डिओड्रेंट का भी काम करेंगे बिकॉज इनके अंदर जो है वो अलग अलग फ्रेगनेंस वगैरह ऐड हो गए, अलग अलग जो फ्लेवर्स वगैरह जो हम कहते हैं फ्रेगनेंस कहते हैं कि अलग अलग उसकी जो है वो प्लीजेंट स्मेल के अंदर ये अवेलेबल होते हैं। तो पसीना तो रोकते ही है बट साथों साथ एक प्लीजेंट स्मेल जो है वो देते हैं कि जिससे काफ़ी यूज़फुल साबित होते हैं। So they also use in a treatment of hyperhidrosis. तो ये एक कॉन्सेप्ट आपको खास पता होना चाहिए कि जो हाइपरहाइड्रोसिस की जो बीमारी है कि जिसके अंदर एक्सेसिव sweating का प्रॉब्लम रहता है, मतलब कि हाथ और पैर में ज़्यादा पसीना आने वाली जो बीमारी है कि जिसको मेडिकल टर्म के अंदर हाइपरहाइड्रोसिस कहा जाता है। तो हाइपरहाइड्रोसिस के ट्रीटमेंट के अंदर भी ये एंटी परस्पायरेंट प्रोडक्ट जो है वो प्रिस्क्राइब किया जाता है कि जिससे पेशेंट को जो है वो काफ़ी रिलीफ मिलता है पसीने में से। तो हाइपरहाइड्रोसिस को समझिए तो इस तरह से आपकी जो हथेलियाँ होती है वो हमेशा आपको ऐसा लगे कि वो वेटी है, मतलब कि गीली रहती है, उसमें पानी हो ऐसा आपको फील होता है बिकॉज पसीने के कारण वो पोर्शन जो है वो हमेशा जो है वो गीला रहता है। तो हाइपरहाइड्रोसिस के अंदर इंक्रीज होता है पर्सन के अंदर sweating, कि आपके बॉडी के अंदर पसीना जो है वो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में प्रोड्यूस होता है और वो भी एबनॉर्मली। नॉर्मल तो पसीना होता है वो हमें सभी को पता है, but abnormally increase in sweating कि बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेशन करने के लिए हमें पता है कि पसीना आता है, उससे हमारा बॉडी टेम्परेचर रेगुलेट रहता है, बट इससे भी ज़्यादा पसीना जो जब प्रोड्यूस होता है एक्सेसिव, कि जिसको कहा जाता है हाइपरहाइड्रोसिस। और ये पसीने के अंदर आप देखो तो इस तरह का आपका हथेली का पोर्शन आपको देखने को मिलेगा कि इतना ज़्यादा कई बार आपको पसीना देखने को मिलेगा कि यहाँ से जो है वो नीचे पानी के ड्रॉप्स भी गिर सकते हैं, कि नीचे पानी के जो है वो ड्रॉप गिर सके, इतना ज़्यादा पसीना जो है वो डेवलप होता है। और उसके कारण क्या होता है कि ज़्यादा पसीना होने से जो पर्सन होता है वो सोशल एंजाइटी, मतलब कि आपको चिंता रहती है, एम्ब्रेसमेंट रहता है, मतलब कि आपको सोशली समझो कि किसी को मिलना है, किसी से हाथ मिलाना है, किसी से बातचीत करनी है, उस वक्त समझो कि आपको बॉडी के अंदर इस तरह से एक्सेसिव पसीना आ रहा है तो काफ़ी अनकंफर्टेबल फील करता है वो पर्सन। तो इसके सॉल्यूशन के लिए जो प्रोडक्ट्स जो हम कहते हैं कि एक्सेसिव sweating के जो कंडीशन के लिए ANTIPERSPIRANTS यूज़ किए जाते हैं कि यूजुअली जो ड्राई हैंड्स होते हैं इस तरह से, फिर नॉर्मल हैंड्स के अंदर मॉइस्चर प्रॉपर होता है, ह्यूमिड हैंड्स के अंदर थोड़ा बहुत आपको गीलापन देखने को मिलता है, बट हाइपरहाइड्रोसिस के अंदर क्या होता है कि जो चार नंबर का जो आप देखो डायग्राम, तो ड्रॉप्स जो है वो धीरे धीरे डेवलप होते जाते हैं आपके हथेलियों के अंदर, आपके लेग्स के अंदर, और फिर उसकी मात्रा इतनी ज़्यादा बढ़ती जाती है कि वहाँ से उसके ड्रॉप्स जो है वो नीचे गिरना स्टार्ट होता है। इतना ज़्यादा पसीना जो है वो पर्सन के अंदर जो है वो डेवलप होता है और ये जो है वो एक चिंता का कारण भी बनता है। सोशली भी आपको काफ़ी अनकंफर्टेबल फील होता है कि कोई सोशल गैदरिंग में हो और ऐसी कंडीशन प्रोड्यूस हो कि जब आपको किसी से हाथ मिलाना है, हैंडशेक वगैरह करना है, तो उस वक्त जो है वो काफ़ी जो है वो अनकंफर्टेबल जैसा फील होता है पर्सन को। तो ANTIPERSPIRANTS जो है वो ऐसे कंडीशन के अंदर आप यूज़ कर सकते हैं कि जो पसीना जो है वो कम करते हैं। तो ANTIPERSPIRANTS कैसे होने चाहिए कि इनकी आइडियल प्रॉपर्टी, तो it should not be irritant to the skin, कि जब आप ANTIPERSPIRANTS वगैरह यूज़ करते तो खास ये ध्यान रखें कि स्किन को कोई इरिटेशंस वगैरह ना होता हो, कि स्किन इरिटेशन वगैरह हो आपको तो तुरंत उनको यूज़ करना बंद करना चाहिए। फिर it should not be deteriorate the clothing, कि क्लोथिंग के ऊपर उनकी कोई असर नहीं होनी चाहिए। It should be safe and non toxic, कि जो भी ANTIPERSPIRANT आप यूज़ कर रहे हैं वो सेफ होना चाहिए और साथों साथ नॉन टॉक्सिक होना चाहिए। Easy to use and adhere well on skin, easily आप यूज़ कर पाए इस तरह से प्रोडक्ट होनी चाहिए। उसका कंटेनर भी ऐसा होना चाहिए कि हर कोई उसको आसानी से यूज़ कर सके और ये ऐसे प्रोडक्ट होने चाहिए कि आपकी स्किन ऊपर लंबे समय तक जो है वो चिपक चिपक कर रहे कि जिससे लंबे समय तक उनकी एक्शन मिले, antiperspirant action. Mask the body odour with perfume, उनके अंदर परफ्यूम होना चाहिए कि जिससे बॉडी का जो ऑर्डर होता है, पसीने की जो स्मेल वगैरह होती है अनप्लीजेंट, वो कम हो जाए। And absorb the perspiration और inhibit the activity of gram positive bacteria which cause the body malodour, कि ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया जो होते हैं कि जिनके कारण जो ऑर्डर जो हम कहते हैं कि अनप्लीजेंट ऑर्डर हमारा बॉडी का प्रोड्यूस होता है, पसीने की जो स्मेल आती है, दुर्गंध आती है, तो उसको कम करने का जो काम की जो बदबू आती है कई बार पसीने की बहुत ज़्यादा ख़राब, तो वो भी कम करना चाहिए ये ANTIPERSPIRANT की, जिसके कारण प्रॉपर जो है वो पर्सन कंफर्टेबल फील करे after using this type of product. तो उनके EXAMPLES हम देखें तो उनके अंदर अलग अलग एल्यूमिनियम के कंपाउंड्स प्रेजेंट होते हैं एंड एक्टिव इंग्रेडिएंट उनको हम कहेंगे कि मेन एक्टिव इंग्रेडिएंट जो कोई होते हैं ANTIPERSPIRANTS के अंदर, तो वो होते हैं अलग अलग एल्यूमिनियम के कंपाउंड। तो सबसे पहला जो पॉपुलर एल्यूमिनियम का कंपाउंड है that is aluminium chlorohydrate. ये खास आप ध्यान रखिए, Aluminum chlorohydrate एक इंग्रेडिएंट रहता है ANTIPERSPIRANTS के अंदर। दूसरा हम देखें तो Aluminium zirconium करके कंपाउंड होता है उनके अंदर, वो भी एक एक्टिव इंग्रेडिएंट हम कह सकते हैं ANTIPERSPIRANT के तौर पे। Aluminum chloride होता है।
फिर Aluminium zirconium tetra chlorohydrates ग्लाई, ये एक काफ़ी इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है ANTIPERSPIRANTS के अंदर और they are use main ingredient in formulation formulation के मेन इंग्रेडिएंट के तौर पे ये यूज़ किया जाता है कि ये इंग्रेडिएंट डालने से ही आपकी ये जो प्रोडक्ट है उनके उसके अंदर ये एंटी परस्पायरेंट एक्शन जो है वो आपको मिलती है। कि यहाँ पे भी लिखा है कि जो लोशन फॉर्म में ये अवेलेबल है और रिड्यूस करता है पाम परस्पायरेशन, कि आपकी हथेली के अंदर काफ़ी ज़्यादा पसीना आ रहा है तो उसको कम करेगा। तो ANTIPERSPIRANT के हम अलग अलग ब्रांड्स देखते हैं। तो सबसे पॉपुलर ब्रांड जो अभी हमने देखा कि जो आप ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं, अलग अलग जो ऑनलाइन वे, वेबसाइट्स वगैरह होती है तो वहाँ से आप परचेस कर सकते हैं कि कार्पे ANTIPERSPIRANT है। उसके बाद सेकंड हम देखें कि जिसकी चालीस एम एल का ये प्रोडक्ट आता है। सेकंड हम देखें तो रेक्सोना, कि रेक्सोना जो प्रोडक्ट है कि जो रोल ऑन प्रोडक्ट आती है उसके कि ये ऊपर की ओर ये रोल ऑन दिया होता है कि जिससे आप डायरेक्टली आप जो है वो अप्लाई कर सकते हैं जहाँ पे आपको ज़्यादा पसीना आ रहा है। तीसरा हम देखें तो निविया का भी ये प्रोडक्ट आता है कि प्रोटेक्ट एंड केयर, ये भी ANTIPERSPIRANT है। फिर चौथा हम प्रोडक्ट देखें तो निविया का ही antiperspirant pearl and beauty. फिर डव का भी सेम प्रोडक्ट अवेलेबल है मैन प्लस केयर, कि यहाँ पे भी आप देख सकते हैं क्लीन कंफर्ट एंड ये भी 48 आवर्स तक पावरफुल प्रोटेक्शन देता है एंड ANTIPERSPIRANT के तौर पे काम करता है। और ये वाला स्वेट ब्लॉक करके भी एक प्रोडक्ट आते हैं कि जो ANTIPERSPIRANT लोशन है कि जो आप हैंड्स के लिए भी यूज़ कर सकते हैं एज वेल एज फीट के, हाथ और पैर दोनों के लिए ये यूज़फुल साबित होंगे। तो इनमें से कोई भी आपको जो सूटेबल हो वो यूज़ कर सकते हैं कि अगर आपको Hyperhidrosis का प्रॉब्लम है, हाथ और पैर में ज़्यादा पसीना आ रहा है या फिर बॉडी के अंदर आपका आपके काफ़ी एक्सेसिव पसीना प्रोड्यूस होता है, तो ये ANTIPERSPIRANT जो है वो आप यूज़ करते हैं कि जो ANTIPERSPIRANT का भी काम करेगा, पसीना भी कम करेगा और पसीने की जो बदबू वगैरह होती है उनको भी कम करेंगे ये प्रोडक्ट। अब उनकी मैकेनिज्म समझ लेते हैं कि किस तरह से ये काम करता है। तो aluminium based antiperspirant work by blocking the sweat duct. Sweat duct कि ये है आपकी स्वेट ग्लैंड, ये सब आप देख रहे हैं। उसकी डक्ट देखिए तो ये पूरी जो पाइप जैसा आप देख सकते हैं ट्यूबुलर स्ट्रक्चर कि ये हमारे स्किन के ऊपर के लेयर की ओर खुलता है। तो ये जो है वो स्किन के लेयर है, ये जो मैं आपको यहाँ पे लिखूँ तो ये है आपका स्किन का लेयर।
अब यहाँ से जो है वो पसीना ऊपर की ओर बाहर आता है स्किन के लेयर्स पे। तो जब आप ANTIPERSPIRANTS को अप्लाई करते हैं तो अप्लाई करने के बाद क्या होता है कि ये फर्स्ट पॉइंट कि आपने एंटी परस्पायरेंट जो है वो यहाँ पे अप्लाई किया कि चाहे वो स्प्रे फॉर्म में था या फिर वो जेल फॉर्म में था या फिर लोशन फॉर्म में था, तो वो आपने अप्लाई की वो प्रोडक्ट। फिर क्या होता है, ये प्रोडक्ट जो है वो डिजोल्व हो जाती है स्वेट के अंदर की, जो पसीना तो आता ही रहता है, तो वो पसीने के साथ आपकी प्रोडक्ट जो है वो हो जाएगी डिजोल्व, मतलब कि उसके अंदर सॉल्यूबल हो जाएगी। तो यहाँ पे क्या होगा कि स्वेट मतलब कि आपका पसीना प्लस आपकी जो है वो प्रोडक्ट, ये दोनों का तैयार होगा प्रॉपर मिक्सचर। अब ये मिक्सचर थोड़ी देर के बाद जेल फॉर्म के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, form a gel on a top of a pore. तो ये तीसरा स्टेप हम देख सकेंगे कि ये जो मिक्सचर था वो अब आगे जाके जहाँ पे ये पोर था वहाँ पे ये जेल जो है वो सेट हो गए। अब ये जेल ने क्या किया, ये जो पोर थे उनको कर दिया ब्लॉक। तो पोर भी ब्लॉक किया और ये जो डक्ट थी इसको भी प्रॉपरली ब्लॉक कर दिया, क्योंकि डक्ट का जो ओपनिंग यहाँ पे था पोर के पास, तो ये पोर कंप्लीटली समझो कि ब्लॉक हो गया, तो अंदर से आने वाला पसीना जो है वो बाहर निकलेगा नहीं। और इस तरह से जो जेल जो है वो आसपास के एरिया में भी डिस्ट्रीब्यूट होते जाएगी और जहाँ से भी ये एक्सेसिव स्वेट प्रोड्यूस हो रहा है, जहाँ से ये एक्सेसिव स्वेट बाहर निकल रहा है, ये सभी पोर को ब्लॉक करेगी और ये स्वेट डक्ट को ब्लॉक करके अपनी एक्शन देगा। तो इसके कारण क्या होगा कि जो पसीना बाहर आ रहा था बहुत ज़्यादा अमाउंट में, वो जो है वो कम हो जाएगा और कम्प्लीटली आगे जाके जो है वो इनहिबिट हो जाएगा। तो यहाँ पे यह लेक्चर में हमने डिटेल में सीखा ANTIPERSPIRANTS के बारे में और ये किस तरह से अपना काम करते हैं। तो thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस कर सकते हैं STUDY MATERIAL वगैरह, TEST SERIES and VIDEO LECTURE PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो Android यूज़र है तो Android ऐप डाउनलोड कर सकते हैं गूगल प्ले स्टोर पर से, iPhone यूज़र है तो ऐप स्टोर पर से डाउनलोड करें। लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। So good luck and all the best.